हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे channel S P education and tricks पर। तो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं घर्षण। तो घर्षण में सबसे पहले हम देख लेते हैं gharshan bal क्या होता है। तो जो gharshan bal होता है, gharshan bal, सबसे पहले हम gharshan bal देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जो gharshan bal होता है, जब हम एक वस्तु किसी दूसरे वस्तु पर के पृष्ठ पर गति करती है या गति करने का प्रयास करती है तो उनके संपर्क तलों के पर स्पर्श रेखी, मतलब उनके संपर्क तलों पे स्पर्श रेखी दिशा में एक बल कार्य करता है। मतलब जिस ओर का स्पर्श होता है उसी दिशा में एक बल कार्य करता है, जो वस्तुओं की सापेक्ष गति का विरोध करता है। मतलब कि जो उसको मान लीजिए यहाँ पे जैसे एक पिंड है, मान लीजिए एक पिंड है, इस पे मान लीजिए ये एक पिंड है, तो जब हम इस पे से यहाँ से एक रस्सी बांधकर जब हम इस पर बल लगाएंगे, जब हम इस पर बल लगाएंगे तो ये जो गति करेगा, तो इसके नीचे जो ये घर लगेगा, जो घर्षण, उसी को gharshan bal कहते हैं। मतलब कि वह इधर जाने का जो गति करेगा तो उधर उसके सापेक्ष गति का विरोध करेगा। तो देखिए, हम इसका डिफिनेशन लिख दे रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, जब एक वस्तु किसी दूसरे वस्तु पर, वस्तु के पृष्ठ पर गति करती है या गति करने का प्रयास करती है तो उनके संपर्क तलों पर स्पर्शी दिशा में एक बल कार्य करता है जो वस्तुओं की सापेक्ष गति का विरोध करता है, gharshan bal कहलाता है। तो फ्रेंड्स, ये इसकी डिफिनेशन हो गई। अब देख लेते हैं कि घर्षण कितने प्रकार के होते हैं। तो जो हमारे घर्षण दो प्रकार के होते हैं।
घर्षण दो प्रकार के होते हैं, पहला आंतरिक घर्षण और जो हमारा दूसरा है बाह्य घर्षण। पहला आंतरिक घर्षण, दूसरा बाह्य घर्षण। तो फ्रेंड्स, जब आंतरिक घर्षण, जब कोई द्रव प्रवाहित होता है, मान लीजिए जैसे कोई पानी है उसको हम प्रवाहित करते हैं तो उसमें कई सारे सतह बने होते हैं, मतलब कि उनकी विभिन्न सतहों के बीच में आपेक्षिक गति होती है। मतलब कि जैसे कि मान लीजिए पानी है, ये इस तरह इस प्रकार ये पानी है, मान लीजिए उसकी ये पहली लेयर है, ये दूसरी लेयर, ये तीसरी लेयर। तो ये जो पानी है तो इसमें ये जो ऊपर वाला है वो गति करता है, मतलब कि बहता है ऊपर आए की ओर। तो इस स्थिति में जो घर्षण आंतरिक घर्षण कहलाता है। आपेक्षिक गति मतलब कि इन सतहों में जो आपेक्षिक गति होती है, मतलब कि ये जो ऊपर का जो गति करता है तो इसको इसके अंदर तो उसको आंतरिक घर्षण कहते हैं। मतलब कि इसके अंदर जो जो कण होंगे वो बहुत धीरे धीरे गति करेंगे और इसको तेज गति करेंगे, तो इसमें जो घर्षण उत्पन्न होगा उसी को आंतरिक घर्षण कहते हैं। तो आपने इसकी डेफिनेशन को समझ लिया होगा, मतलब कि जब कोई द्रव को प्रवाहित करते हैं तो उनकी विभिन्न सतहों के बीच में आपेक्षिक गति होती है, तो इस स्थिति में उत्पन्न घर्षण को आंतरिक घर्षण कहते हैं। फ्रेंड्स, मैं ये लिखूंगा नहीं, आप इसे समझ जाइएगा और अपने मन से लिख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान है। और जो हमारा बाह्य घर्षण होता है, तो बाह्य घर्षण जब दो वस्तुएं, मान लीजिए कि ये एक वस्तु है और ये एक वस्तु है, जब दो वस्तुएं एक दूसरे के संपर्क में तथा गतिमान होने का प्रयास करती हैं या उनके बीच आपेक्षिक गति होती है, इस स्थिति में उत्पन्न जो घर्षण है उसे बाह्य घर्षण कहते हैं।
बाह्य घर्षण स्पर्श घर्षण भी कहते हैं, मतलब बाह्य बाह्य घर्षण को स्पर्श घर्षण भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर डिफिनेशन को बोल दे रहा हूँ, आप इसे सुनकर लिख लीजिएगा। तो जब भी जब दो वस्तुएं, ये जब दो वस्तुएं हैं एक दूसरे के संपर्क में, मतलब एक दूसरे के संपर्क में, एक दूसरे के संपर्क में तथा गतिमान होने का प्रयास करती है, मतलब ये गतिमान होने का प्रयास करती है। मान लीजिए इधर की ओर गति करेगा, इधर को गति करेगा, या उनके बीच की जो आपेक्षिक जो गति होगी, या उनके बीच की जो आपेक्षिक गति होगी, तो इस स्थिति में जो घर्षण उत्पन्न होगा उसे हम बाह्य घर्षण कहेंगे। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आप ये समझ गए होंगे। तो आगे चलते हैं। तो फ्रेंड्स, जो हमारा अगला है, जो बाह्य घर्षण था, इसके प्रकार, मतलब बाह्य घर्षण में में भी वस्तु की गति के आधार पर बाह्य घर्षण को तीन भागों में बांटा गया है। तो देखिए, बाह्य घर्षण के प्रकार, तो देखिए बाह्य घर्षण के प्रकार, तो ये ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला स्थैतिक घर्षण, दूसरा सीमांत घर्षण, सीमांत घर्षण, और जो हमारा तीसरा है गतिज घर्षण। ये इसके प्रकार हैं, गतिज घर्षण के प्रकार। पहला है स्थैतिक स्थैतिक घर्षण। तो जो हमारा स्थैतिक घर्षण है ये और सीमांत घर्षण, ये दोनों घर्षण मेन है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये हमारा सीमांत घर्षण है। तो स्थैतिक घर्षण को मैं बता दे रहा हूँ। मान लीजिए कि ये एक पिंड है, ये जब इसमें देखिए यहाँ पे हमारा P, यहाँ पे एफ एस, और जो ऊपर की ओर प्रतिक्रिया बल आर, और नीचे की ओर जो हमारा गुरुत्वाकर्षण बल है एम जी, और ये यम द्रव्यमान की वस्तु है। तो देखिए जब दो वस्तुएं एक दूसरे के संपर्क में विरामावस्था में होती हैं, मतलब कि जब दो वस्तुएं एक दूसरे के संपर्क में विरामावस्था में होती हैं तो उनके अपेक्षित गति से पूर्ण जो घर्षण कार्य करता है उसे स्थैतिक घर्षण कहते हैं। मतलब कि जब दो वस्तुएं जब दो वस्तुएं एक दूसरे के संपर्क में विरामावस्था, मतलब कि उसमें गति नहीं हो रही है, में होती हैं, तो उनके अपेक्षित जो गति से पूर्ण जो घर्षण उत्पन्न कार्य करता है, मतलब उनके अपेक्षित जो गति करते हैं तो उसमें जो घर्षण उत्पन्न कार्य करता है तो उसको स्थैतिक घर्षण कहते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं स्थैतिक घर्षण को आपको लिख दे रहा हूँ। फ्रेंड्स, ये तीनों बहुत ये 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 और ये उतना मेन नहीं है, मतलब कि ये दोनों इम्पोर्टेंट हैं थोड़े, तो मैं इसको लिख दे रहा हूँ। देखिए फ्रेंड्स, जब दो वस्तुएं एक दूसरे के संपर्क में विरामावस्था में होती हैं तो इनके अपेक्षित गति से पूर्व, मतलब कि इनकी गति से पूर्व, माने इनकी गति से पहले जो घर्षण कार्य करता है उसे स्थैतिक घर्षण कहते हैं। फिर से, जब दो वस्तुएं दो वस्तुएं मान लीजिए ये वस्तु है और एक और वस्तु है के संपर्क में विराम अवस्था में होती हैं, वो विराम अवस्था में हैं, तो इनके अपेक्षित गति से पूर्व, मतलब कि इनकी गति से पहले, मतलब कि गति अभी नहीं कर रहे हैं उससे पूर्व जो घर्षण कार्य करता है उसे स्थैतिक घर्षण कहते हैं। आपको स्थैतिक घर्षण, स्थैतिक मतलब स्थिति को प्रदर्शित कर रहा है, स्थिति आपको इससे मालूम चल जा रहा है। तो फ्रेंड्स, जो हमारा अगला है सीमांत घर्षण, तो सीमांत घर्षण पे देख लेते हैं। देखिए सीमांत घर्षण बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान से देखना है। सीमांत मतलब देखिए आपको डिफिने ये जो इसका हेडिंग है उससे आपको पता चल जा रहा है। सीमांत घर्षण मतलब कि सीमा, मतलब कि अभी गति प्रारंभ नहीं हुई, मतलब वो अभी सीमा के अंदर है। तो देखिए स्थैतिक घर्षण, स्थैतिक घर्षण बल का वह अधिकतम मान जब पिंड ठीक गति प्रारंभ करने वाला होता है, सीमांत घर्षण कहलाता है। तो देखिए, स्थैतिक घर्षण जो सीमांत घर्षण है, स्थैतिक gharshan bal का वो अधिकतम मान, मतलब ये स्थैतिक gharshan bal का अधिकतम मान जब पिंड ठीक गति प्रारंभ करने वाला होता है, मतलब कि वो भी गति प्रारंभ नहीं किया है, जब वो गति प्रारंभ करने वाला होता है तो उसी को सीमांत घर्षण कहते हैं। तो जो सीमांत घर्षण है उसका नियम होता है कुछ, तो देखिए जो इम्पोर्टेंट नियम है मैं उसे बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, सीमांत gharshan bal अभिलंब प्रतिक्रिया, जो अभिलंब प्रतिक्रिया जो हमारा आर होता है के अनुक्रमानुपाती होता है। देखिए, सीमांत gharshan bal अभिलंब प्रतिक्रिया आर के अनुक्रमानुपाती होता है। है। देखिए, तो हमारा हो जाएगा एफ एस, एफ एस बराबर, मतलब कि एफ एस अनुक्रमानुपाते, एफ एस अनुक्रमानुपाते आर। तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं एफ एस बराबर म्यू आर। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा जो सीमांत gharshan bal, ये सीमांत gharshan bal है एफ एस प्रतिक्रिया बल के अनुक्रमानुपाती होता है। देखिए सीमांत gharshan bal प्रतिक्रिया बल आर के अनुक्रमानुपाती होता है। तो फ्रेंड्स इसमें जो हमारा ये म्यू है, तो म्यू इसमें, जहाँ म्यू एक अनुक्रमानुपाती है, नियतांक है, अनुक्रमानुपाती नियतांक है, जिसे स्थैतिक घर्षण गुणांक कहते हैं, मतलब इसको स्थैतिक घर्षण गुणांक कहते हैं। यह संपर्क तलों की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता। ये जो संपर्क तल है नीचे की ओर, वो उसकी प्रकृति पर यह निर्भर नहीं करता। तो फ्रेंड्स, जो हमारा अगला है गतिज घर्षण, उस पर हम चलते हैं। तो चलिए, तो फ्रेंड्स देखिए गतिज घर्षण। अब गतिज घर्षण से आपको इसकी जो हेडिंग है उससे आपको पता चल जा रहा है। गतिज, गतिज का अर्थ है मतलब गति कर रही है, तो मतलब जो गति के दौरान, जो गति कर, जब करेगी उसके दौरान उसके जो बीच में जो gharshan bal लगेगा उसको गतिज gharshan bal कहते हैं। तो फ्रेंड्स इसका डिफिनेशन बहुत आसान है, देखिए मैं लिख दे रहा हूँ। गति के दौरान, गति के दौरान तलों के मध्य लगने वाले बल, gharshan bal बल को गतिज gharshan bal, गतिज घर्षण कहते हैं। तो देखिए, गति के दौरान तलों के मध्य लगने वाले gharshan bal को गतिज घर्षण कहते हैं। तो ये इसका सिंपल डिफिनेशन है। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। तो इसकी कुछ एक नियम है, उसको हम देख लेते हैं। गतिज gharshan ke niyam, तो इसका, इसका इम्पोर्टेंट नियम है, देखिए गतिज gharshan bal का मान अभिलंब प्रतिक्रिया के समानुपाती होता है। मतलब कि देखिए गतिज gharshan bal का मान अभिलंब प्रतिक्रिया के समानुपाती होता है। तो देखिए जो हमारा ये होगा, मतलब कि समानुपाती या अनुक्रमानुपाती दोनों एक ही है। तो देखिए एफ जो हमारा के नियतांक होगा अनुक्रमानुपाती आर। तो देखिए एफ के बराबर म्यू के नियतांक है आर, और ये स्थैतिक गुणांक है। तो देखिए यही हमारा गतिज gharshan bal का मान अभिलंब प्रतिक्रिया के समानुपाती होता है या अनुक्रमानुपाती होता है, जहाँ म्यू समानुपाती नियतांक है। तो गतिज घर्षण के जो ये नियम थे, अब गतिज घर्षण के प्रकार, तो गतिज घर्षण के प्रकार के प्रकार अब गतिज घर्षण देखिए कितने प्रकार के होते हैं। पहला सर्पी घर्षण, सर्पी घर्षण, और दूसरा है हमारा लोटनीय घर्षण या बेलनीय घर्षण। लोटनीय घर्षण या बेलनीय घर्षण। तो फ्रेंड्स देखिए जो हमारा सर्पी घर्षण है, जब कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु के तल पर सरकती हुई या फिसलती हुई, मान लीजिए ये एक वस्तु है किसी तल पर, ये तल है, तल पर सरकती हुई, मतलब कि इस ये सरकती हुई आगे की ओर जाती है या फिसलती हुई, तो वस्तुओं के संपर्क तलों की जो ये संपर्क तल है इसके बीच में जो बल लगेगा, घर्षण होगा, उसे सर्पी घर्षण कहते हैं। तो देखिए सर्पी घर्षण जब कोई वस्तु किसी दूसरे वस्तु के तल पर सरकती हुई या फिसलती हुई जाती है, मतलब सर्पी में सरकते हुए या फिसलते हुए, तो वस्तु के जो संपर्क तलों के जो मध्य में लगने वाला बल होता है उसे हम सर्पी gharshan bal कहते हैं, मतलब कि सर्पी घर्षण कहते हैं। और जो हमारा दूसरा है लोटनीय घर्षण, तो लोटनीय घर्षण में आपको इससे पता चल जा रहा है, लोटनीय मीन्स लुढ़कते हुए। तो देखिए, जब कोई वस्तु किसी दूसरे वस्तु के तल पर बिना फिसले लुढ़कती है या लुढ़कने का प्रयास करती है तो दोनों वस्तुओं के जो संपर्क तलों के बीच लगने वाला gharshan bal घर्षण होता है तो उसे लोटनीय घर्षण कहते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं फिर से आपको एक डिफिनेशन बोल रहा हूँ, आप उसे लिख लीजिए। सर्पी घर्षण, जब कोई वस्तु किसी दूसरे वस्तु के तल पर सरकती हुई या फिसलती हुई है, फिसलती है तो वस्तुओं के संपर्क तलों के बीच लगने वाला जो घर्षण होता है तो उसे सर्पी घर्षण कहते हैं। और हमारा दूसरा है लोटनीय घर्षण। तो जब वस्तु, जब कोई वस्तु किसी दूसरे वस्तु के तल पर बिना फिसले लुढ़कती है या लुढ़कने का प्रयास करती है, तब दोनों वस्तुओं के संपर्क तलों के बीच कार्य करने वाला घर्षण को लोटनीय घर्षण कहते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें कहीं भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।